हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल स्मार्ट वे गेमर्स में स्वागत है। और आज के व्लॉग में हम आपको धर्मशाला और उसके आसपास की खूबसूरत जगह पर लेकर चलेंगे। तो सबसे पहले हम लोग मैक्लोडगंज गए और यहाँ आप देख सकते हैं ये मैक्लोडगंज की कार पार्किंग है, क्योंकि अंदर सड़कें काफ़ी ज़्यादा तंग है तो इसीलिए यहाँ पे ही अपनी कार को पार्क कर लेना सही रहता है। और ये वहाँ की फ़ेमस monastery है, क्योंकि कोविड का टाइम था तो इसीलिए monastery में तो नहीं जा पाए, लेकिन वहाँ की फिर इसी रोड के ऊपर ही मैक्लोडगंज की हम लोग घूमते गए। और काफ़ी सही उस टाइम पे ठंडा ठंडा सा मौसम था और कुछ व्यूज़ यहाँ से आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ही उसी रोड के ऊपर ही एक टेंपल, बुद्धिस्ट टेंपल बना हुआ है, यहाँ गए। और हमारे होटल की बालकनी से कुछ ऐसा नज़ारा वहाँ से दिख रहा था। बारिश हो रही थी काफ़ी ज़्यादा, तो इसीलिए सारे जगह बादल, आसमान में बादल ही बादल छा छाए हुए थे। और कुछ देर बाद जब मौसम थोड़ा साफ़ हुआ तो ऐसा सा हमें दिखने लगा वहाँ से। होटल के बाहर ही एक कैफ़े था, एक द चॉकलेट लॉक, और काफ़ी ज़्यादा अंदर से अच्छा बना हुआ था। और ये मैक्लोडगंज का मेन स्क्वायर है और जितने भी खाने पीने के अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट्स हैं आपको यहाँ पे सब मिल जाएंगे। और यहाँ की जो रात के नज़ारे हैं काफ़ी ही प्यारे हैं। तो अगले दिन सुबह हम लोग भागसूनाग की ओर निकल गए और यहीं पे जाके हमने नाश्ता करा। उसके बाद हम फिर आगे अपने वाटरफॉल की जर्नी पे निकल गए। और ये भागसूनाग का फेमस swimmingpool है और आम तौर पे आपको ये कभी खाली नहीं मिलेगा। और क्योंकि वीकडे था तो इस करके ज़्यादा भीड़ भी नहीं थी यहाँ पे। और ये भागसूनाग का मंदिर है और इसके बाद यहाँ से रास्ता जाता है भागसूनाग के वाटरफॉल की तरफ को। और ये जैसा कि आप देख सकते हैं वहाँ दूर से ये कुछ वाटरफॉल ऐसा दिखता है। जब वाटरफॉल के लिए चढ़ाई शुरू की तो लगा था कि ये पास ही है, ज़्यादा दूर नहीं है, लेकिन जब चढ़ते गए तो एहसास होने लगा कि काफ़ी ज़्यादा चलना पड़ रहा है हमें। और वाटरफॉल से एक अलग रास्ता पहले ही यहाँ शिवा कैफ़े की तरफ निकल जाता है। ये कैफ़े जो है ये त्रिउंड के trek के रास्ते में आता है और ये एक काफ़ी मशहूर वहाँ का स्टॉपेज है।
और वापस नीचे उतरते हुए कुछ ऐसा सा नज़ारा था। मौसम बार बार चेंज हो रहा था, कभी धूप निकल रही थी, कभी ऐसे ही बादल थे। और यहाँ जाना भी काफ़ी वर्थ था। ज़रूर आधा पौना घंटा लगेगा आपको वाटरफॉल तक जाते हुए, लेकिन काफ़ी सही है। और ये वहाँ से वापस हम नीचे पहुँचते हुए, और ये कुछ भागसूनाग का जो छोटा सा टाउन है, ये है यहाँ पे। वाटरफॉल से वापस आने के बाद हमने अपने होटल से चेकआउट करा और मैक्लोडगंज से भी वापस बाहर निकल गए। और जाते हमने सोचा जाते हुए धर्मशाला के स्टेडियम की ओर निकल जाते हैं। और जाने से पहले ही यहाँ पे इतनी तेज़ बारिश शुरू हो गई थी और बीच में कई कई जगह हल्के हल्के छोटे मोटे से लैंडस्लाइड्स भी हो रखे थे। और सड़क भी जो थी उसकी भी हालत बीच में काफ़ी खस्ता हो रखी थी। तो रास्ते में कई काफ़ी अच्छे अच्छे स्पॉट्स भी देखने को मिले, जैसा कि यहाँ पे एक था। इसे देख के तो ऐसा लग रहा था जैसे कि आप स्विट्ज़रलैंड ही पहुँच गए हो। वैसे यहाँ और भी काफ़ी सारी जगहें थी घूमने के लिए, जैसे आप त्रिउंड के ट्रैक पे जा सकते हैं, धर्मकोट और नडी नड्डी नाम की जगह भी हैं, वो भी काफ़ी अच्छी हैं। और मैक्लोडगंज में ही यहाँ पे एक वो भी है, अपनी चर्च भी है और आगे जाके एक डल लेक भी आएगा धर्मशाला में। तो काफ़ी सारी जगहें हैं। ये आपके टाइम के ऊपर डिपेंड करता है, जितना ज़्यादा आपके पास टाइम होगा उतनी ज़्यादा जगहें आप घूम पाओगे वहाँ पे। ये तो जिस दिन हम लोग ये वापस जा रहे थे उस दिन फ्राइडे था, तो क्योंकि आगे सैटरडे संडे का वीकेंड आने वाला होता है, तो इसीलिए आप देख सकते हैं कि काफ़ी गाड़ियाँ जो हैं वो ऊपर की साइड जा रही हैं और ये सब के सब टूरिस्ट वहाँ घूमने के लिए जा रहे हैं। तो फाइनली हम धर्मशाला के क्रिकेट स्टेडियम में पहुँच गए और अगर आपको अंदर जाना है तो बीस रुपए की एक टिकट होती है उसके लिए। और मौसम भी बहुत अच्छा था और जिस लोकेशन पे ये बना हुआ है वो तो खैर है ही बहुत अच्छी। उस दिन थोड़ा सा साफ़ मौसम नहीं था, इसीलिए यहाँ से धौलाधार के पहाड़ नहीं दिख रहे थे, नहीं तो नॉर्मल डेज़ पे तो यहाँ पे काफ़ी ही सही रहता है। और फिर स्टेडियम से हम लोगों ने सोचा क्यों ना वापस पठानकोट की ओर जाया जाए और हम लोग फिर वहाँ से वापस की ओर निकल गए और इसी के साथ ही हमारा व्लॉग यहाँ ख़त्म होता है।
अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ सूर्य नमस्कार करो या फिर अनुलोम विलोम, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।